Very warm good morning to all of you. आज है 24 january 2021। तो चलिए देखते हैं आज का current affairs. कल का क्वेश्चन ऑफ द डे था, recently Parakram Diwas is celebrated on the birth anniversary of Subhash Chandra Bose. तो कौन सा अभी हाल, हाल में हमने बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया है, तो वो है 125। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है और ये किया गया है 23 January को सेलिब्रेशन। चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, question number 1, recently India longest road arch bridge started at. India का सबसे लंबा रोड आर्क ब्रिज कहाँ बना है? तो ये बना है ऑप्शन नंबर डी, मेघालय। जी हाँ, मेघालय में ये बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। Number 2, HAL that is Hindustan Aeronautical Limited has recently tested SAW smart anti airfield vehicle has recently developed by, किसके द्वारा डेवलप किया गया है ये सॉ? तो ये डेवलप किया गया है डीआरडीओ के। अभी हाल में डीआरडीओ के डेवलप्ड सॉ को यानी स्मार्ट एंटी एयरफील्ड व्हीकल को लॉन्च किया गया है हॉक के द्वारा। हॉक क्या है? हॉक एच ए एल का पार्ट है। एच ए एल का हॉक एम के वन थ्री टू ने इसको लॉन्च किया है, इस व्हीकल से इसको लॉन्च किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो सॉ है ना वो बहुत ही न्यू टेक्नोलॉजी है। ये क्या करेगा कि एनमी को डिस्ट्रॉय कर सकता है। अगर एनमी 100 किलोमीटर का उसका अगर कोई रडार है या बंकर है या टैक्सी ट्रक है, कुछ भी है, टैंकर है, तो उन सबको वो डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसीलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Question number 3, the Ministry of Electronics and Information Technology in India has signed an agreement with which company to establish quantum computing application lab? जी हाँ, क्वांटम कंप्यूटिंग एप्लीकेशन लैब आ रहा है और इसके लिए Ministry of Electronics and Information Technology ने क्या किया है, एम ओ you sign किया है। तो आपको बताना है किस कंपनी के साथ, तो ये किया गया है ऑप्शन नंबर बी, अमेजन। जी हाँ, अमेजन वेब सर्विस के साथ ये स्टार्ट किया गया है। क्वांटम कंप्यूटिंग एप्लीकेशन लैब आने से बहुत सारे बेनिफिट होंगे, जैसे कि क्वांटम कंप्यूटिंग सर्विस आने से गवर्नमेंट मिनिस्ट्रीज़ में गवर्नमेंट सर्विसेज इंप्रूवमेंट होंगे, जैसे manufacturing sector, health care sector, agriculture sector और एरोस्पेस। देखिए, अमेजन वेब सर्विस जो है ना वो प्रोवाइड करेगा hosting with technical and programming support for the lab. जी हाँ, प्रोग्रामिंग सपोर्ट देगा लैब को। क्वांटम कंप्यूटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, तो थोड़ा उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो क्लासिकल कंप्यूटर होता है उसमें बिट होते हैं, ठीक है, जो कि 0 और 1 को फॉलो करते हैं और ये मानते हैं 0 और 1 ही सब कुछ है, उसके बीच में कुछ नहीं है। लेकिन जो क्वांटम है वो कहता है कि 0 और 1 के बीच में भी बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ है, ठीक है। तो वो क्वांटम कंप्यूटिंग क्या कहता है, 0 और 1 के बीच में भी बहुत सारी पॉसिबिलिटी है, तो ये कहीं ना कहीं जो सर्विस है उसको और अच्छा बनाएगा, इसीलिए इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है।
Question number 4, Howrah Kalka express name has change to. अभी हाल में हावड़ा कलका एक्सप्रेस का नाम बदल दिया गया है, तो क्या नाम रखा गया है? इसका नाम रखा गया है नेताजी एक्सप्रेस, तो याद रखिएगा। Question number 5, who is the newly appointed defence minister of USA? तो डिफेंस मिनिस्टर जो हाल में अपॉइंट हुए हैं यूएसए के वो है option number A Lloyd Austin. जी हाँ, लॉयड ऑस्टिन को अपॉइंट किया गया है डिफेंस मिनिस्टर ऑफ यूएसए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और ये जो है वे काफ़ी लोकप्रिय है रिपब्लिकन में भी और डेमोक्रेटिक में भी, दोनों ही पार्टी इनको बहुत पसंद करती है। Question number 6, which Indian company come under top 300 cooperatives? हाल में ये लिस्ट निकला है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इसलिए कवर किया है। तो अभी हाल में 300 कोऑपरेटिव का लिस्ट निकला है, उसमें टॉप कौन है? तो वो है ऑप्शन नंबर सी, IFFCO। अब ये क्या है? देखिए, IFFCO है Indian farmer fertiliser cooperative limited. ये कंपनी बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपनी है, ये इंडियन कोऑपरेटिव के द्वारा ओन की जाती है। और ये जो लिस्ट निकला है ना इफ्को का, जिसमें इफ्को टॉप आया है, ये लिस्ट कौन निकाला है? तो ये लिस्ट निकाला है वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर के द्वारा। ओके, वर्ल्ड कोऑपरेटिव मॉनिटर जो है वो एक ग्रुप है। ग्रुप किसका है? International cooperative alliance and European research institute का। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ग्रुप है और इसने ये लिस्ट निकाला है। अब ये इफ्को कब बना था, आया कब था? तो ये आया था 1967 में, तो ये इम्पॉर्टेंट है। इफ्को को रैंक नंबर 1 मिलता है टॉप 300 कोऑपरेटिव्स में, तो ये बड़ा न्यूज़ है। Question number 7, which ministry of India has launch Shram Shakti app? कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है श्रम शक्ति ऐप? तो इसका आंसर जल्दी से दें। तो इसका आंसर है बी, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल। जी हाँ, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल ने ये लॉन्च किया है। ये क्या है थोड़ा जानते हैं, ये PIB से लिया गया है। Ministry of tribal affair started for tribal migrant. Yes, ये स्टार्ट किया गया है ट्राइबल माइग्रेंट के लिए। ट्राइबल माइग्रेंट को प्रॉपर फैसिलिटी दी जाए, इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर ने स्टार्ट किया है श्रम शक्ति ऐप। ये सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के स्कीम को लिंक करेगा और ट्राइबल मिनिस्टर कौन है? Arjun Munda. Question number 8, Swayam scheme is started by which state government? Swayam scheme किसके द्वारा स्टार्ट किया गया है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आसाम। जी हाँ, ये आसाम के द्वारा स्टार्ट किया गया है। स्वावेम का फुल फॉर्म क्या है? स्वामी विवेकानंद आसाम यूथ एम्पावरमेंट। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और आसाम के चीफ मिनिस्टर सर्बानंदा सोनोवाल ने इसको स्टार्ट किया है। ये स्किल ट्रेनिंग देगा गांव में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है स्कीम है। कहाँ का? आसाम का।
Question number 9, India's first solution mining project shall be started at. पहली बार भारत में एक सॉल्यूशन माइनिंग प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जा रहा है, वो कहाँ किया जा रहा है? तो इसका आंसर है जी हाँ, राजस्थान। राजस्थान में ये किया जा रहा है और ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है। इसको ट्रिपेटाइट एग्रीमेंट कहेंगे क्योंकि ये तीन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा है। पहला तो स्टेट गवर्नमेंट है, राजस्थान स्टेट गवर्नमेंट, दूसरा है मिनरल एक्सप्लोरेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड और तीसरा है राजस्थान स्टेट माइंस। ये तीनों मिलकर इस एग्रीमेंट को किया है। ये सोल्यूशन माइनिंग प्रोजेक्ट है जो कि किया जाएगा पोटाश का। पोटाश क्या है? पोटाश एक सॉल्ट रॉक है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पोटाश की सॉल्यूशन माइनिंग प्रोजेक्ट स्टार्ट की जा रही है। Question number 10, which state government has made camera compulsory with uniform? जी हाँ, अब पुलिस यूनिफॉर्म के साथ कैमरा भी मिले लगाना पड़ेगा और ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि करप्शन को कम किया जाए। तो ये काम कौन सी स्टेट ने किया है? तो ये हुआ है ऑप्शन नंबर 1 गुजरात। जी हाँ, गुजरात में ये किया जा रहा है ताकि करप्शन को रिड्यूस किया जाए। चलिए देखते हैं आज का question of the day. World's oldest cave is discovered at. अभी हाल में वर्ल्ड का ओल्डेस्ट केव डिस्कवर किया गया था, आपको बताना है कहाँ। अगर आपको इसका आंसर पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्योंकि ये आपको बहुत हेल्प करेगा। Okay, thank you.